हेलो ऑल, वेलकम है आप सबका। आज इस वीडियो ट्यूटोरियल में हम बात करने वाले हैं BLOGS के बारे में। BLOGS क्या होते हैं? What are blogs? Blog is a discussion style site used by non technical और technical users for creating personal web pages. यानी ब्लॉग एक ऐसा डिस्कशन स्टाइल है, डिस्कशन स्टाइल साइट है जो टेक्निकल और नॉन टेक्निकल दोनों तरह के यूज़र्स यूज़ करते हैं एक पर्सनल वेब पेज बनाने के लिए। यानी हम इसमें अपनी वेबसाइट या वेब पेजेस बना सकते हैं जो कि आपकी जो एक पर्सनल डायरी की तरह होते हैं और इसको यूज़ करना बहुत ज़्यादा सिंपल है। तो यहाँ पर हमारे पास अगर हम समझें कि एग्जांपल्स के पॉइंट ऑफ व्यू से कौन-कौन से ऐसे पॉपुलर BLOGS हैं जहाँ पर हम अपना पर्सनल ब्लॉग बना सकते हैं। इसमें हमारे पास वर्डप्रेस डॉट कॉम है, ब्लॉगर डॉट कॉम है, ब्लॉग डॉट कॉम है, वीबली डॉट कॉम है और ब्लॉगसम डॉट कॉम है। और इसके अलावा बहुत सारी और ऐसी दूसरी वेबसाइट्स हैं जहाँ पर हम अपना फ्री ब्लॉग बना सकते हैं, फ्री अकाउंट ओपन करके अपने BLOGS लिख सकते हैं। तो जो लोग आपकी अपनी पर्सनल वेबसाइट नहीं बनाना चाहते हैं बट अपना जो कंटेंट है वो ऑनलाइन पब्लिश करना चाहते हैं फ्री, वो आपके इन फ्री जो सर्विस प्रोवाइडर्स हैं BLOGS का, उनका यूज़ करके अपने कोई भी जो इंटरेस्ट का टॉपिक है उसके बारे में लिख सकते हैं। अगर किसी का ट्रैवल के बारे में इंटरेस्ट है तो वो ट्रैवल ब्लॉग लिख सकता है। अगर किसी का हिस्ट्री के बारे में, वो हिस्ट्री के बारे में लिख सकता है। किसी का स्पोर्ट्स में इंटरेस्ट है तो वो स्पोर्ट्स के ब्लॉग लिख सकता है। कैसे हम ब्लॉग अकाउंट बनाएं अगर हम इसकी बात करें तो उसके लिए हम कोई एक सर्विस प्रोवाइडर लेते हैं, जैसे हमारे पास वर्डप्रेस है। वर्डप्रेस आपका फ्री सर्विस देता है आपको अकाउंट बनाने की वर्ड वर्डप्रेस के ऊपर, और वहाँ से हम जो है अब अपना एक नया अकाउंट बनाकर उसमें थीम सेलेक्ट कर सकते हैं, किस तरह का डिज़ाइन हमें चाहिए, क्योंकि ब्लॉग वगैरह पे आपके कम डिज़ाइनिंग ऑप्शन है ब्लॉगर डॉट कॉम पे, बट वर्डप्रेस पे बहुत सारे हैं। आपके काफ़ी सारे फ्री ऑप्शंस अवेलेबल हैं जहाँ से आप अलग-अलग डिज़ाइन चूज़ कर सकते हैं ताकि आपका जो ब्लॉग है वो बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव नज़र आए। तो सबसे पहले अगर हम बात करें अकाउंट बनाने के स्टेप्स की, तो उसमें पहले हमारे पास जो है एक अकाउंट होना चाहिए। बनाने से पहले हम एक अकाउंट बनाएंगे और उसके लिए हमें एक इंटरनेट कनेक्शन चाहिए और ब्राउज़र ओपन करेंगे। सबसे पहले हम ब्राउज़र ओपन करेंगे, उसके बाद हम उसमें यूआरएल डालेंगे sign up dot WordPress dot com, और यह हम simply WordPress dot com type करके वहाँ पर साइन अप के बटन पर क्लिक कर देंगे। हमारे पास एक, एक फॉर्म ओपन होगा जिसमें हमारी पर्सनल डिटेल मांगी जाएगी, जिसमें हम ब्लॉग का address, user name, password, email address वगैरह, लैंग्वेज वगैरह डिटेल बताएंगे। तो सबसे पहले अगर हम बात करें ब्लॉग एड्रेस की, तो इसमें ये होता है कि वर्डप्रेस डॉट कॉम तो फिक्स रहता है, उससे पहले या उसके बाद स्लैश लगा के आपको एक यूज़र नेम मिल जाता है जो आपके लिए यूनिक होता है। जैसे आपने देखा होगा फेसबुक पर अगर आप अपनी आईडी बनाते हैं तो फेसबुक डॉट कॉम करके स्लैश करके आपको एक यूज़र नेम मिल जाता है। तो इसी तरीके से वर्डप्रेस पर भी आपको वर्डप्रेस डॉट कॉम स्लैश करके आपका एक यूज़र नेम मिल जाएगा। जैसे आपका नाम अमित कुमार है तो आप स्लैश अमित कुमार से अपनी जो BLOGS हैं उनको ओपन कर पाएंगे या व्यू कर पाएंगे। तो इस तरीके से हम जो है BLOGS का एक यूनिक एड्रेस जो है वो चूज़ करते हैं। तो अगर किसी ने वो एड्रेस पहले से चूज़ किया हुआ तो हमें वो यूनिक ढूंढना पड़ेगा, यानी कि वो और किसी ने ना चूज़ किया हो पहले।
इस चीज़ का हमें ध्यान रखना होता है। उसके बाद हमें एक यूज़र नेम चूज़ करना होता है। ये बेसिकली लॉगिन करने के लिए होता है। ये भी आपका यूनिक होना चाहिए, बट ये अलग यूज़र्स को विजिबल नहीं होता है, बट ये हमारे लिए है कि जब हम अकाउंट में लॉगिन करेंगे तो हमें एक यूज़र नेम डालना होता है और उसके अलावा एक पासवर्ड डालना होता है। तो पासवर्ड भी हमें ध्यान रखना है कि वो स्ट्रॉन्ग पासवर्ड होना चाहिए और उसमें हम मिक्स जो है यानी कि capital letter, upper case letter, इस सब का मिक्स होना चाहिए हमारे पासवर्ड के अंदर। पासवर्ड के अलावा हम एक ईमेल एड्रेस बताएंगे, यानी अगर हम अपना यूज़र नेम पासवर्ड भूल जाएं या हमें कोई कॉन्टैक्ट वगैरह करना चाहे तो उसके लिए हम एक ईमेल एड्रेस प्रोवाइड करेंगे, वो हमारा पहले से बना हुआ होना चाहिए। इसके अलावा हम अपनी लैंग्वेज चूज़ करेंगे, यानी किस लैंग्वेज में हम अपने BLOGS वगैरह लिखना चाहते हैं। तो ये सारी डिटेल्स हम प्रोवाइड करेंगे। उसके बाद हम क्रिएट ब्लॉग पर क्लिक कर देंगे और हमारा ब्लॉग बन जाएगा और हमारे सामने एक welcome message आ जाएगा। कुछ इस तरह का आपके सामने एक अपीयर होगा। अभी हम प्रैक्टिकल नहीं ले रहे हैं क्योंकि थोड़ा सा डिफरेंट हो जाएगा। प्रैक्टिकल हम एक सेपरेट वीडियो में ले लेंगे किस तरीके से ब्लॉग बनाए जाते हैं। अभी हम थ्योरी पॉइंट ऑफ व्यू से ही इसको कवर कर रहे हैं। एक welcome message आएगा आपके पास जहां पर आप जो है अपने BLOGS लिखना स्टार्ट कर सकते हैं। इसमें ऊपर की तरफ आपको एक डैशबोर्ड मिलेगा, जिस डैशबोर्ड पे आप क्लिक करके अपने जो BLOGS हैं वो पोस्ट कर सकते हैं। इसमें आपको जो है पोस्ट के ऑप्शन में जब जाएंगे, क्रिएट न्यू पोस्ट का ऑप्शन मिलेगा। वहाँ पर जब आप क्रिएट न्यू पोस्ट पर क्लिक करेंगे कुछ इस तरह से आपकी एक विंडो ओपन आएगी। उसमें क्लिक करने पर आपको एक टाइटल और उसकी डिस्क्रिप्शन देनी पड़ेगी, यानी आपके उस ब्लॉग में जो आप जो पोस्ट डाल रहे हैं, एक नया ब्लॉग जो ऐड कर रहे हैं उसका क्या नाम है, यानी जैसे अगर आपका जो है ट्रैवल में इंटरेस्ट है तो आप किस कंट्री या किस लोकेशन के बारे में लिखेंगे उसका नाम लिखेंगे और उसके बारे में आप एक्सप्लेन करना शुरू कर देंगे उस ब्लॉग के अंदर, उसको पब्लिश कर देंगे। पब्लिश करने से पहले हम उसका प्रीव्यू देखना चाहें प्रीव्यू देख सकते हैं। उसमें हम जो है कंटेंट लिखना चाहें कंटेंट लिख सकते हैं और कोई फ़ोटो या वीडियो या लिंक लगाना चाहें वो भी हम लगा सकते हैं। आपने काफ़ी जगह अलग अलग पोस्ट पढ़े भी होंगे इंटरनेट के ऊपर किसी चीज़ की नॉलेज गेन करने के लिए, तो ये काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर है, लोग जो है इनका यूज़ करते हैं अपनी नॉलेज को शेयर करने के लिए। पब्लिश करने के बाद आपको एक उसका यूनिक यूआरएल मिल जाएगा, आप वो किसी के साथ शेयर कर सकते हैं ताकि वो लोग आपका जो है ब्लॉग पढ़ सकें। इसके अलावा वहाँ पर ऑप्शन होता है कि हम अलाउ कर सकते हैं लोगों को कि लोग हमारे पोस्ट के ऊपर, हमारे ब्लॉग के ऊपर एक अपना कमेंट दे सकें कि हाँ उनका क्या फीडबैक है, उनको कैसा लगा ब्लॉग, या उसमें वो कुछ ऐड ऑन करवाना चाहते हैं, तो वो आप अलाउ कर सकते हैं कि यूज़र्स अपना कमेंट भी दे सकते हैं। इसके अलावा हमारे पास BLOGS लिखने के लिए, BLOGS बनाने के लिए हमारे पास एक OFFLINE BLOG EDITORS भी होते हैं। यूजुअली इनका यूज़ वहाँ किया जाता है जहाँ पर इंटरनेट कनेक्शन बहुत अच्छा नहीं होता, या फिर हम बहुत सारे BLOGS मैनेज करते हैं, बार बार लॉगिन करना हमारे लिए सूटेबल नहीं है सब BLOGS में जाकर। तो हम क्या करते हैं, उसमें हम एक ब्लॉग एडिटर का यूज़ कर लेते हैं जो हमारे कंप्यूटर में एक सॉफ्टवेयर की तरह इंस्टॉल होता है, जैसे M S Word, Excel, PowerPoint कर लेते हैं।
और उसमें हम अपनी डिटेल डाल देते हैं पहले से ही, जैसे हमारा यूज़र नेम क्या है, पासवर्ड क्या है, यूआरएल क्या है हमारा। वो डालने के बाद हमारे जितने भी पहले से ब्लॉग हमने पब्लिश किए हुए हैं उनकी लिस्ट आ जाती है और अगर हम कोई नया ब्लॉग बनाना चाहते हैं तो वो हम बनाकर उसमें सेव कर लेते हैं एज अ ड्राफ्ट, और जब हम ऑनलाइन आएंगे तो हम उसको ऑटोमेटिकली पब्लिश कर देते हैं, यानी लिखने का टाइम हमारा बच जाता है और पब्लिश करते हुए हम उन्हें सिंगल क्लिक से पब्लिश कर सकते हैं। तो ये वहाँ पर ज़्यादा फिजिबल है जहाँ पर आप एक साथ कई सारे अलग-अलग तरह के BLOGS लिख रहे हैं या इंटरनेट कनेक्शन आपके पास ऐसा इतना अच्छा नहीं है कि आप सारा कंटेंट ऑनलाइन बैठकर लिखें। तो इसमें हमारे पास क्यूमाना, Windows live editor, blog desk, इस तरह के ये एग्जांपल्स हैं जो आप as a offline blog editor use कर सकते हैं। आपकी बुक में जो है क्यूमाना को जो है थोड़ा सा एक्सप्लेन किया है कि किस तरीके से आप यूज़ करेंगे। तो पहले आपको क्यूमाना डाउनलोड करना पड़ेगा एंड then उसको आप स्टार्ट करेंगे। स्टार्ट करने पर आपकी कुछ इस तरह की विंडो ओपन होगी जहां पर आपको जो है अपनी स्पेसिफिकेशंस पहले देनी पड़ेंगी या आप उसमें अपना पोस्ट लिख सकते हैं। उसमें आप बताएंगे आपका जो ब्लॉग का है उसका किस वेबसाइट पे है, क्या यूआरएल है, वो सब बताने के बाद आप उसमें एक नया ब्लॉग लिखकर एज अ ड्राफ्ट सेव कर लेंगे। एंड एक पब्लिश का ऑप्शन होगा, जब उस पर आप ऑनलाइन आएंगे तो उस पर पब्लिश पर क्लिक करेंगे एंड आपका जो लॉग, वो आप जो ब्लॉग है वो आपका ऑनलाइन आ जाएगा। इस तरीके से हम ऑनलाइन जो सॉरी OFFLINE BLOG EDITORS हैं उनका यूज़ कर सकते हैं हमारे नए BLOGS पोस्ट बनाने के लिए और उनको पब्लिश करने के लिए। इसमें बिल्कुल सेम ऐसे ही ऑप्शंस होते हैं जैसे आपके वर्ड के अंदर होते हैं या आपके लिब्रे ऑफिस राइटर के अंदर आपने काम किया होगा, यानी आप फॉर्मेटिंग अप्लाई करना सिंपल टेक्स्ट भी लिख सकते हैं और उसमें कुछ फॉर्मेटिंग अप्लाई कर सकते हैं, जैसे आप उसका कलर चेंज करना चाहते हैं टेक्स्ट का, इमेज इंसर्ट करना चाहते हैं, लिस्ट में कोई कंटेंट लिखना चाहते हैं, बुलेट कंटेंट लिखना चाहते हैं, आप अलाइनमेंट चेंज करना चाहते हैं, लेफ्ट सेंटर जस्टिफाई, तो उस तरीके से जैसे आप एक नॉर्मल डॉक्यूमेंट बनाते हैं वैसे ही आप इसका ब्लॉग एडिटर में सारे ऑप्शंस होते हैं, वहाँ से आप एक सुंदर सा ब्लॉग लिख सकते हैं और उसको पब्लिश कर सकते हैं जब आपको ज़रूरत है। तो ये काफ़ी यूज़फुल है, इसका ध्यान रखिएगा। एग्जाम में आपसे क्वेश्चन पूछ सकता है, एग्जाम्पल पूछ सकता है कि आपके जो है ब्लॉग राइटर्स जो है blog offline blog editor software कौन-कौन से हैं, तो इसमें आप ये एग्जाम्पल दे सकते हैं। इस वीडियो में इतना ही। Thank you very much. कोई डाउट है तो आप वो पूछ सकते हैं कमेंट करके, और Important Question के लिए मैं बहुत जल्दी आपको एक वीडियो शेयर करूँगा, तो देखते रहिए। Thank you very much.